यो इसमिर्ट ज्लेन में आपको स्वागत है आप सब कैसे है अभी हो आप सब च्छेंगे तो जाज मैं आपके लिए लिखे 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 इक और बननेवले रेस्पी यह हैं तो जाज यह मैं आज बनाओगी समाकी चावल और आलो की सबजी तो जारी के बनाओ नब देज्टों के बत में और इसके साथ मैं बनाओंगी अलोगा सब्सक्राइब करें चॉलो फिर बनानाय बनाकी बिलल पर पेशे पह सब्सक्राइब करें है यह चाफोल मैं रिफाइन ना है है और आप देस्थी वे दैसे भीकी कहा है ना तो 10 कॉmusic जो बच जाता है वर्थ वाला रिफाइंड वो यूज कर रही हूं मैं तो अभी इसमें मैंने डाले रिफाइंड डाले है कड़ाई में अभी इसको अच्छे से गरम होने दूंगी तो गाइज यह मैंने तीन टमाटर कट कर ले क्योंकि सब्जी बिना होगी और यह मैंने एक फ़्राइंड और यू जुब होगी नए टॉल डेने शावल में दिना कौला और चावल को अगया जाल जल्दी घल जातेरें और यह अगया तो पहले आलो को फ्राइं कर लूंगे इसको हम ज्यादा पाला नहीं हो चावल में ज्यादा जालने मिलिट जल्दी चरिया तो पा में प्रॉपरफ रट वगया हैं अभिसे हम निकाल लेंगे शाइड में निकाल लेंगे इसे हम पॉइल में चावल को छोखेंगे थोड़ा सड़ी जीर देंगे जीर को में अच्छे बूनेंगे जीरा हमारा बने चुकल क 후 इसमें हम डालेंगे टमाटर, मैं तो हरी मिट्ष इसको में चलिर तो मदूलेंगे तो कितों तहोदे किसे टमाटर को बुनुने अब तोड़ी हम लिए ज़या हमारा बनेगा, प्राण सहे। तब दालेंगे हम इसमें सेंदर नमक इसे अब अच्छे साम मिक्स कर लेंगे तो गाइस गैस फ्लिम का मने भी लोई रखा है अभी अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी बिल्कुल थोड़ी से हम डालेंगे इसमें कलर के लिए लाल मिर्शी थोड़ी से बिल्कुल तो अभी कि इसे हम दुबारा से मिक्स कर लेंगे कि बड़त में तीका खाना ने खाते ना तो गाइस इसलिए अगर आप मिर्ची खाते तो डाल सकते हैं अब जो हमने आलू फ्राय करें तो डाल देंगे इसमें कि आलू मैंने पहली फ्राय कर लेते क्योंकि चावल तो जल्दी बन जात क्योंडिटी लेते हैं आप उसके कोडिंग नमग मसाले डाले इसमें तो अब इससे हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स तो गाइस इसमें हम एक छोटा गिलास पानी आड़ करेंगे तो गाइस पानी भी नापके डाले क्योंकि ज्यादा पानी लग जाएगा तो चावल करेंगे फिर 5 मिट मद हम चैक करेंगे सके तो अधर मद हमारे चावल आप देख सकते हाँ को खुझ चुक नॕए और इससे मैं पीच पीच में चलावे लौ फ्लम पर पका तो आप डेख सकते हैं अभी इसे अवे 2-3 म लो काना ना लो फ्लम पे तो भी अभी साव इसने हम बन करते हैं तोटल इसमें लगया है आट में तो अब इस पर हम थोड़ा से डालेंगे उपर से हारा धनिया तो आट मिट में हमारे चावल एक दम बन करते हैं और यह देखनें बहुत यह में लग रहे हैं तो गाइस नवरात्रों में अगर आप ब्रोज कुट्ट्टू की थोड़ा से ओईल डालेंगे इसमें सब्ची को बनाने के लिए थोड़ा से ओईल डालेंगे तो गई जो मैं डेली इसमें पूरियां बगएर तलती तो इसमें मैं डेली अपने वर्थ का खाना बना रहे हूं तो गईस वही मैं आपको दिखा रहे हूं तो अब इसमें डाल काप के डाले तो एक सिरनों गोन फिंद कह तो अब एक टमाटर हम शक्राइब तो एक समय सक्छ और ंगे तो हैं पूंड जो हम जोटे ऑली जोटी नाज आतो बंड-ध्त तो न को जुद्था लाल से धुन प्रेमुन सब्सक्राइब अब इसमें डालें दालें काली मिट्टस का पाउडर तो यह मैंने पहले नौजब राद्रोग को पीश लेता आदे चम्मच यह डाला है मैंने आदे चमच के करिब डालेंगे नमक तो किस मसाले आप जतनी सब्जी बिना रहे हो इसके अकोडिंग डाले नापके तो अभी से हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से हम चावल के साथ यह सब्जी खाने में अच्छी लगती है प्योगी चावल सूके सूके खाएने जाते तो इसलिए एक बार यह आलू नवी बदरशी है अस्साथ मैं नमसार नीयुक्त चारर को मैं पानजी यह आड़ेंगे आपंगे से कोडिंग कर सकते हैं इसे हम अब आसी मिक्स कर लेंगे सब्जीक अच्छे से तो गई खाना साधा बनता है ना तो इसलिए तो गई कलर इसलिए आपको पीला पील लब रहा हुआ तो इसमें पर से हम कोई दब करने लगाएंगे इसमें नॉर्मली ऐसे रखेंगे तो इस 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 फिलिम काम लो बिल्कुल फिलिम पर पकाएंगे सब्जी को वहाँ एकदम बन कर दे आ रहा हाँ अब बंकर यारा उपाट ऑफटे हम तो द्रहुदा डालेंगे हरा दनिया कि हरे दनिया से सब्जी का अच्छा जाता है और सब्सक्री कहाने में इंच्छ लगता है तो व तो अगर आपको ये रासिपी आपको नाइपने करें चलूं पर नाचलूं पर चलूं के प्लेटिंग आपका पॉक्डूं तो आज क्लिए पार मिलते हैं लिए विटेंगे तक लिए बाई